Good morning everyone. आज है 16 मई 2020 और 16 मई से करंट अफेयर्स के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे उनको डिस्कस करेंगे डिटेल में इस वीडियो में, और प्रत्येक क्वेश्चन के साथ स्टैटिक GK के इंपॉर्टेंट फैक्ट भी दिए जाएंगे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और प्रत्येक स्टेट और प्रत्येक वर्ल्ड के जितने भी जो कंट्री हैं उनको मैप के थ्रू समझाया जाएगा, तो मैप में शो किया जाएगा और उसके कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट बताए जाएंगे उसके बारे में भी। तो स्टार्ट करते हैं आज के करंट अफेयर। चलते हैं फर्स्ट क्वेश्चन पर। फर्स्ट क्वेश्चन है वेरी इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसके प्रमुख रॉबर्टो अजेवेडो ने इस्तीफा दिया है? तो ये डब्ल्यू टी ओ यानी वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, इसके प्रमुख थे रॉबर्टो अजेवेडो। तो इन्होंने अभी इस्तीफा दे दिया है, यही है रॉबर्टो अजेवेडो। तो अब इन्होंने इस्तीफा दे दिया है, तो ये डब्ल्यू टी ओ के प्रमुख थे। और ये किस कंट्री के थे? तो ये ब्राजील के थे। और इन्होंने जो अमेरिका के राष्ट्रपति है डोनाल्ड ट्रंप, उन्होंने दबाव बनाया था। इनका कार्यकाल होना था 2021 में, लेकिन इन्होंने इस्तीफा दे दिया है। तो ये ब्राजील के थे रॉबर्टो अजेवेडो। अब बात करें डब्ल्यू टी ओ की, तो डब्ल्यू टी ओ की तो पहले बेसिक फुल फॉर्म है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ पचानवे में। कब हुई थी? 1995 में। और इसके अलावा एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बताते हैं, जो पाकिस्तान है उससे अभी कुछ महीनों पहले मोस्ट फेवर्ड नेशन का दर्जा वापस लिया था भारत ने पाकिस्तान से। तो ये दर्जा दिया कब था? तो ये डब्ल्यू टी ओ की जस्ट स्थापना के एक साल बाद यानी 1996 में भारत ने पाकिस्तान को मोस्ट फेवर्ड नेशन का दर्जा दिया था, तो वो वापस ले लिया गया था अभी जो पुलवामा अटैक हुआ था उसके बाद। तो डब्ल्यू टी ओ की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ पचानवे में और इसका हेडक्वार्टर है जिनेवा। जिनेवा कहाँ पे है? स्विट्जरलैंड में। और इसके सदस्य देश यानी टोटल कंट्री कितनी है डब्ल्यू टी ओ में? तो टोटल कंट्री है 164 यानी एक सौ चौंसठ देश है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन में। तो इसी के प्रमुख थे रॉबर्टो अजेडो अजेवेडो, इन्होंने अभी इस्तीफा दे दिया है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। उसके अलावा डब्ल्यू I P O के फुल फॉर्म है वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन। इसके अलावा जो यूएन की यूनाइटेड नेशन और डब्ल्यू एच ओ की वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। तो ये फुल फॉर्म याद रखना है सभी की बेसिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो ऐसे ही इंपॉर्टेंट फैक्ट दिए जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने मातृ स्मृति योजना शुरू की है? तो ये योजना की शुरुआत की है पश्चिम बंगाल गवर्नमेंट ने। तो पश्चिम बंगाल गवर्नमेंट ने भी मातृ स्मृति योजना शुरू की है। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री है, चीफ मिनिस्टर है ममता बनर्जी, इन्होंने इसकी योजना की शुरुआत की है मातृ स्मृति योजना। अब ये योजना क्या है? तो इस योजना के तहत जो पश्चिम बंगाल के जो छह जिले हैं उनकी पचास हजार एकड़ जो बंजर भूमि है उसका यूज किया जाएगा, यानी कि उसका इस्तेमाल किया जाएगा इस योजना के तहत। तो यह योजना मछली पालन के लिए भी बहुत हेल्पफुल होगी, मातृ स्मृति योजना। अब ये पश्चिम बंगाल ने की है इसकी शुरुआत, तो पहले मैप में देखते हैं पश्चिम बंगाल को। ये रहा मैप में पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल की कैपिटल है कोलकाता, चीफ मिनिस्टर है ममता बनर्जी और गवर्नर है पश्चिम बंगाल के वेस्ट बंगाल के जगदीप धनखड़। अब पश्चिम बंगाल के नेशनल पार्क बताते हैं, तो पश्चिम बंगाल के नेशनल पार्क है बक्सा नेशनल पार्क, तो ये कहाँ का है? पश्चिम बंगाल का। और सुंदरवन नेशनल पार्क, तो ये भी पश्चिम बंगाल में, तो वेरी इंपॉर्टेंट है। और अभी एक करंट अफेयर का क्वेश्चन आया था सुंदरवन नेशनल पार्क से भी, जो सुंदरवन नेशनल पार्क है इसमें जो बाघों की संख्या है वो अट्ठासी से बढ़कर छियानवे हो गई है, छियानवे हो गई है बाघों की संख्या सुंदरवन नेशनल पार्क में। तो ये कहाँ पे है? पश्चिम बंगाल में। और बात करें सुंदरवन, इसका नाम कैसे पड़ा है, तो इसमें सुंदरी वृक्ष पाए जाते हैं सुंदरवन नेशनल पार्क में, इसलिए इसका नाम है सुंदरवन नेशनल पार्क। उसके अलावा सुंदरवन डेल्टा भी है पश्चिम बंगाल में, तो गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी मिलकर बनाती है सुंदरवन सुंदरवन डेल्टा को। उसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो गंगा नदी है उसमें सर्वाधिक आर्सेनिक की मात्रा किस राज्य में है? तो ये है पश्चिम बंगाल में। तो बहुत कंफ्यूज वाला कंफ्यूजन वाला क्वेश्चन है, क्योंकि कई जगह उत्तर प्रदेश टिक कर देते हैं कई बार। तो ये पश्चिम बंगाल इसका आंसर है। गंगा में आर्सेनिक की मात्रा किस राज्य में है सर्वाधिक? तो ये है पश्चिम बंगाल में। ऑप्शन भी करेक्ट है। तो मातृ स्मृति योजना की शुरुआत की है पश्चिम बंगाल गवर्नमेंट ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उसके अलावा Mahananda wild life Mahananda wild life sanctuary और जलदापरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी पश्चिम बंगाल में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एससीओ सदस्य देशों के विदेश मंत्रियों की वर्चुअल कॉन्फ्रेंस की बैठक की अध्यक्षता किस देश ने की है? तो ये की है रसिया। ऑप्शन सी करेक्ट है, रूस। तो रूस ने भी एससीओ यानी संघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन यानी संघाई सहयोग संगठन, तो इसके जो सदस्य देश है उनके भी विदेश मंत्रियों की वर्चुअल कॉन्फ्रेंस की बैठक हुई है, तो उसकी अध्यक्षता की है रसिया ने। और भारत में भारत के जो विदेश मंत्री हैं एस जयशंकर, सुब्रमण्यम जयशंकर, तो इन्होंने भारत का प्रतिनिधित्व किया है इस बैठक में। अब ये रसिया ने इसकी अध्यक्षता की है। जो रसिया के जो विदेश मंत्री है वर्तमान में, रसिया के विदेश मंत्री हैं सर्गेई लावरोव, सर्गेई लावरोव, इन्होंने इसकी अध्यक्षता की है, रूस के विदेश मंत्री है, फॉरेन मिनिस्टर। अब बात करें रसिया ने इसकी अध्यक्षता की है, तो ये रहा मैप में रसिया।
रसिया की कैपिटल है मास्को। करेंसी है रूस की रशियन रूबल। और रूस के प्राइम मिनिस्टर हैं, अभी नए बने थे मिखाइल मितुसिन। तो रूस के पहले दमित्री मेदवेदेव थे, लेकिन अब ये बने मिखाइल मितुसिन अभी बने थे। उसके अलावा प्रेसिडेंट है रूस के व्लादिमीर पुतिन। और इनसे क्वेश्चन बनता है अभी व्लादिमीर पुतिन ने जो उत्तर कोरिया के जो तानाशाह हैं किम जोंग उन, उनको भी वर्ल्ड वार सेकंड यानी विश्व वर्ल्ड वार सेकंड यानी विश्व युद्ध सेकंड पदक से सम्मानित किया था व्लादिमीर पुतिन ने नॉर्थ कोरिया के जो तानाशाह हैं किम जोंग उन, उनको। तो ये ध्यान रखना है। और रूस की संसद का नाम भी पूछ लिया जाता है, इसकी संसद का नाम है ड्यूमा। उसके अलावा रसिया एरिया वाइज वर्ल्ड का सबसे बड़ा कंट्री है रसिया। और ये कौन से महाद्वीप में? एशिया महाद्वीप में, और थोड़ा सा हिस्सा इसका यूरोप महाद्वीप में पड़ता है। उसके अलावा जो एशिया महाद्वीप और और यूरोप महाद्वीप को यूराल माउंटेन अलग करता है, इसलिए यहाँ पे इसका नाम यूरेशिया, यूरेशिया वर्ड आता है। तो यूरोप और जो एशिया महाद्वीप है उसको अलग करता है यूराल माउंटेन यानी यूराल पर्वत। उसके अलावा तो एशिया सबसे बड़ा कंट्री है एरिया वाइज, और भारत का स्थान है सातवां। और वर्ल्ड का सबसे ठंडा स्थान है बरकोयास, तो ये रूस में है। अब बात करें एससीओ की बात आई है तो एससीओ इसकी फुल फॉर्म है संघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन। स्थापना हुई थी एससीओ की 2001 में, और इसका हेडक्वार्टर है चाइना की कैपिटल बीजिंग में। और इसके सेक्रेटरी जनरल है वर्तमान में व्लादिमीर नोरोव। कौन है? व्लादिमीर नोरोव। और एससीओ में कुल कितने देश हैं? कुल आठ देश हैं, इसके आठ सदस्य देश हैं। तो और इसमें भारत और पाकिस्तान ये दोनों एक साथ 2017 में शामिल हुए थे इसमें एससीओ में। अब ये आठ देश कौन कौन से हैं? तो एक है भारत, एक है पाकिस्तान, एक है चाइना, एक है रूस। उसके अलावा कजाकिस्तान, ताजिकिस्तान, किर्गिस्तान और उज्बेकिस्तान। तो ये कुल आठ देश है एससीओ के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने ई संजीवनी ओपीडी ऑनलाइन सेवा शुरू की है? तो ये की है महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने भी ई संजीवनी ओपीडी ऑनलाइन सेवा की शुरुआत की है। अब ये है क्या ई संजीवनी ओपीडी, यानी जो लोग, जो व्यक्ति निरंतर अपना चेकअप कराते हैं, डॉक्टर के पास जाते हैं, तो उनको डॉक्टर के पास जाना पड़ता था रेगुलर, तो ये सेवा शुरू की है उसी के लिए। तो W W dot e Sanjeevani O P D dot in ये वेबसाइट लॉन्च की गई है, और इसके थ्रू डॉक्टर से डायरेक्ट अपॉइंटमेंट ले अपॉइंटमेंट ले सकते हैं और वीडियो कॉन्फ्रेंस के थ्रू डॉक्टर से बातचीत कर सकते हैं इसमें। तो ये ई संजीवनी ओपीडी ऑनलाइन सेवा शुरू की है महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने, और महाराष्ट्र ने मुफ्त स्वास्थ्य योजना भी की थी। महात्मा ज्योतिबा फुले जन आरोग्य योजना के तहत महाराष्ट्र ने प्रत्येक नागरिक को, महाराष्ट्र के प्रत्येक नागरिक को मुफ्त स्वास्थ्य बीमा योजना भी शुरू की थी महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने। बात करें महाराष्ट्र के पहले मैप में देखते हैं महाराष्ट्र को। ये रहा मैप में महाराष्ट्र। महाराष्ट्र की कैपिटल है मुंबई। चीफ मिनिस्टर है महाराष्ट्र के उद्धव ठाकरे और गवर्नर है महाराष्ट्र के भगत सिंह कोश्यारी, राज्यपाल हिंदी में बोलते हैं गवर्नर को। उसके अलावा बात करें महाराष्ट्र के नेशनल पार्कों की तो वेरी इंपॉर्टेंट है। महाराष्ट्र के चंदोली नेशनल पार्क है महाराष्ट्र में। उसके अलावा संजय गांधी नेशनल पार्क और पेंच नेशनल पार्क और गुगामल नेशनल पार्क, तो ये महाराष्ट्र में। और ये पेंच ना पेंच नेशनल पार्क ये दो राज्यों में फैला हुआ है, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश में। तो ये याद रखना है, पेंच नेशनल पार्क एकमात्र नेशनल पार्क है जो दो राज्यों में फैला हुआ है। तो ये चारों नेशनल पार्क इंपॉर्टेंट है महाराष्ट्र के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कोरोना वायरस फ्री होने वाला यानी कोरोना वायरस से मुक्त होने वाला यूरोप यानी यूरोप महाद्वीप का पहला देश कौन सा बना है? तो आधिकारिक रूप से कोरोना वायरस से मुक्त होने वाला यूरोप का पहला देश बना है स्लोवेनिया। ऑप्शन डी करेक्ट है, स्लोवेनिया। अब ये स्लोवेनिया बनाए तो मैप में देखते हैं स्लोवेनिया को। ये रहा मैप में स्लोवेनिया। तो स्लोवेनिया यहाँ पे यूरोप महाद्वीप का देश है स्लोवेनिया। तो ये याद रखना है स्लोवेनिया। तो स्लोवेनिया की कैपिटल है लजुब्लजाना, करेंसी है स्लोवेनिया की यूरो, और इसके प्राइम मिनिस्टर अभी नए बने थे जनेज जानसा। तो ये स्लोवेनिया के प्राइम मिनिस्टर हैं जनेज जानसा। तो ये यूरोप महाद्वीप का देश है स्लोवेनिया। तो ये भी आधिकारिक रूप से कोरोना मुक्त होने वाला पहला देश बना है यूरोप का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में डब्ल्यू I P O के अगले महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये किया गया है डेरेन तांग को। ऑप्शन है करेक्ट है डेरेन तांग। ये या डेरेन तांग जो राइट हैंड साइड में ये है डेरेन तांग। तो ये डब्ल्यू I P O यानी वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन के नए महानिदेशक अगले हेड बने, एक अक्टूबर से ये कार्यकाल संभालेंगे। अभी डब्ल्यू I P O की फुल फॉर्म पहले बताई थी, तो इसकी फुल फॉर्म है वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन। इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ सड़सठ में, 1967 में। और जो आसियान है उसकी भी स्थापना हुई थी 1967 में, association of South East Asian Nation. और इसका हेडक्वार्टर है जिनेवा में, डब्ल्यू I P O का हेडक्वार्टर है जिनेवा में। और इसके महानिदेशक है डेरेन तांग। और अभी डब्ल्यू टी ओ का भी हेडक्वार्टर जिनेवा में बताया था। उसके अलावा जो डब्ल्यू एच ओ है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, उसका भी जिनेवा में। और जो I L O है इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, उसका भी जिनेवा में हेडक्वार्टर है। तो ये याद रखना है, हेडक्वार्टर पूछ लिया जाता है यानी मुख्यालय हिंदी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, और अभी जो टी एस तिरुमूर्ति हैं ये संयुक्त राष्ट्र में भारत के प्रतिनिधित्व बने थे टी एस तिरुमूर्ति, तो ये याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एनआरएआई यानी national rifle association of India ने 2020 के लिए किसे राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के लिए नामित किया है? तो ये क्या है? अंजुम मुदगिल। तो ये खेलों का सर्वोच्च सम्मान है राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड। तो अंजुम मोदगिल, यही है अंजुम मोदगिल। तो ये शूटर हैं अंजुम मोदगिल, तो इनको अभी राजीव गांधी खेल रत्न के लिए नामित किया है। और जो 2019 का जो राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड मिला था वो किसे मिला था? तो दो व्यक्तियों को मिला था। एक तो दीपा मलिक, अभी ये पैरा एथलीट है, इन्होंने अभी संन्यास लिया था दीपा मलिक ने। उसके अलावा जो बजरंग पूनिया, तो ये पहलवान है बजरंग पूनिया, और उन्होंने जो एशियन गेम हुए थे इंडोनेशिया में उसमें पहला स्वर्ण पदक जीता था भारत के लिए बजरंग पूनिया ने। 2018 में एशियन गेम हुए थे 18वें जकार्ता पोलम्बेक में। तो दोनों का नाम याद रखना है, दीपक दीपा मलिक और बजरंग पूनिया। तो ये 2019 का इन्हें मिला था राजीव गांधी खेल रत्न। अब इनको अंजुम मुदगिल, तो इनको नामित किया है national rifle association of India ने। उसके अलावा ये तीनों ऑप्शन तीन दे रखे हैं, मनु भाकर, सौरभ चौधरी, अभिषेक वर्मा, ये भी शूटर हैं। इन तीनों को अर्जुन अवार्ड के लिए नामित किया गया है। और उसके अलावा जसपाल राणा, तो ये कोच है, तो द्रोणाचार्य अवार्ड के लिए नामित किया गया है जसपाल राणा को। तो कोचों कोचों को दिया जाता है द्रोणाचार्य अवार्ड, जो खेलों के कोच होते हैं उनको दिया जाता है द्रोणाचार्य अवार्ड। तो अर्जुन अवार्ड के लिए इन तीनों को और अंजुम मोदगिल, तो इनको राजीव गांधी खेल रत्न के लिए नामित किया गया है। और राजीव गांधी खेल रत्न पहली बार 1991 में दिया गया था, उन्नीस सौ इक्यानवे में। और किसे दिया गया था पहली बार? शतरंज के प्लेयर है विश्वनाथन आनंद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने सोशल डिस्टेंसिंग सुनिश्चित करने के लिए आई फील यू ब्रेसलेट विकसित किया है? तो ये क्या है? इजराइल में, ऑप्शन भी करेक्ट है। तो इजराइल ने आई फील यू ब्रेसलेट विकसित किया है। इसमें क्या होगा? तो ये ब्रेसलेट हाथ में बंधा रहता है, ये ब्रेसलेट हाथ में बंधा रहेगा ये ब्रेसलेट, और जब भी कोई दूसरा ब्रेसलेट इसके पास में आएगा तो ये उसको वार्न कर देगा, यानी वार्निंग दे देगा, जिससे कि सोशल डिस्टेंसिंग बनी रही। तो ये इसमें रेडियो वेव्स का उपयोग किया गया है। ये जीपीएस ट्रैक नहीं करता है, लोकेशन ट्रैक नहीं करेगा, तो ये रेडियो वेव्स का इसमें इस्तेमाल किया गया है। तो जब भी कोई दूसरा ब्रेसलेट आपके पास आएगा तो ये वार्न कर देगा, जिससे कि सोशल डिस्टेंस बना सोशल डिस्टेंसिंग बनी रही और कोरोना का कोरोना वायरस का प्रसार कम से कम हो सके। तो ये चाइना ने आई फील यू इस नाम से ब्रेसलेट विकसित किया है सोशल डिस्टेंसिंग को सुनिश्चित करने के लिए। बात करें इजराइल की, तो ये रहा मैप में इजराइल। इजराइल की कैपिटल है यरूशलेम। इजराइल की करेंसी है इजरायली न्यू शेकल और प्राइम मिनिस्टर है इजराइल के बेंजामिन नेतन्याहू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस कब मनाए गए हैं? तो ये मनाए गए हैं पंद्रह मई को, ऑप्शन डी करेक्ट है, इंटरनेशनल फैमिली डे यानी इंटरनेशनल फैमिली डे, तो ये पंद्रह मई को मनाया जाता है हर साल। फैमिलीज इन डेवलपमेंट इस बार की है थीम है, तो इंटरनेशनल डे ऑफ फैमिलीज, तो ये मनाए गए हैं अभी पंद्रह मई को, इंटरनेशनल डे ऑफ फैमिलीज। और इसे मनाता कौन है? संयुक्त राष्ट्र से मनाता है यूनाइटेड नेशन। उसके अलावा पंद्रह मई को लुप्त प्राय राष्ट्रीय लुप्त प्राय प्रजाति दिवस भी मनाए गए हैं और ये मई के तीसरे शुक्रवार को मनाया जाता है, तीसरे फ्राइडे को मनाया जाता है राष्ट्रीय लुप्त प्राय प्रजाति दिवस। तो जो इंटरनेशनल डे ऑफ फैमिली यानी अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस, तो इसकी थीम याद रखना है फैमिलीज इन डेवलपमेंट। अब इसे मनाता है यूनाइटेड नेशन, तो ये वेरी इंपॉर्टेंट है यूनाइटेड नेशन। इसकी स्थापना हुई थी 24 अक्टूबर 1945 को, इसलिए संयुक्त राष्ट्र दिवस यानी यूनाइटेड नेशन डे मनाया जाता है हर साल 24 अक्टूबर को। इसका हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क में और इसके महानिदेशक है एंटोनियो गुटेरस। तो इसके हेड है वर्तमान में एंटोनियो गुटेरस। और टोटल कंट्री कितनी है यूनाइटेड नेशन में वर्तमान में 193। एंटोनियो गुटेरस है पुर्तगाल के। उसके अलावा 1945 में बहुत सारी बहुत सारे एजेंसी जितने भी जो है उनकी स्थापना हुई थी, जैसे वर्ल्ड बैंक की हुई थी 1945 में। उसके अलावा इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड यानी आईएमएफ, इसकी भी 1945 में हुई थी स्थापना। और उसके अलावा इंटरनेशनल फूड ऑर्गेनाइजेशन यानी जो इंटरनेशनल फूड ऑर्गेनाइजेशन है इसकी भी स्थापना हुई थी 1945 में। तो ये याद रखना है जितने भी जो ये इंपॉर्टेंट है इनकी 1945 में हुई थी स्थापना। तो ये था आज की करंट अफेयर का वीडियो। लास्ट क्वेश्चन है अभी, हाल ही में vice admiral GM Hiranandani memorial rolling trophy 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये सम्मानित किया गया है अभी अक्षय कुमार को, यानी लेफ्टिनेंट कमांडर है, लेफ्टिनेंट कमांडर अक्षय कुमार को vice admiral GM Hiranandani memorial rolling award 2020 से सम्मानित किया गया है। और अभी जो ये अवार्ड है इसकी शुरुआत हुई थी जो 2013 में। उसके अलावा जो ऑप्शन में दे रखा है सिद्धार्थ वरदराजन, तो इनको फ्रीडम ऑफ स्पीच अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया था। इसको बताया था भारतीय पत्रकार है ये। अब देखते हैं लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर है, हाल ही में फेड कप हॉट अवार्ड किसने जीता है? तो ये जीता था सानिया मिर्जा ने और ये अवार्ड जीतने वाली पहली भारतीय बनी थी सानिया मिर्जा। तो ये था लास्ट वीडियो का क्वेश्चन। और अब देखते हैं आज का क्वेश्चन। आज का क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण यानी आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की नई महानिदेशक कौन बनी? तो इसका करेक्ट आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और आशा करता हूं कि वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक एंड शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी जरूर दबाएं, जिससे कि सारे क्वेश्चंस आप तक पहुंच सके डेली करंट अफेयर के। अगर किसी भी क्वेश्चन से कोई भी प्रॉब्लम हो कमेंट बॉक्स में बताएं या अपनी प्रॉब्लम इन व्हाट्सअप नंबर के थ्रू आप शेयर कर सकते हो। अगर कहीं पर भी कोई भी प्रॉब्लम हो किसी भी क्वेश्चन से या एडिशनल सजेशन देना चाहें तो। Thanks for watching this video, thanks all friends.